नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार सिन्हा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Stk.learning। दोस्तों, मैं एक बार आप लोगों के सामने सुबेक्स का फॉलो अप लेकर के फिर आया हूं। आज Subex limited जो है वो बहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे पे बंद हुआ है बीएसई में और छः रुपया बीस पैसा ऊपर गया है ये। और इस स्टॉक को मैंने आपको अभी कुछ दिन पहले बताया था, जो मैं दिखा रहा हूँ। एक्चुअल में मैंने ना दो तीन वीडियोस बनाए थे। एक मैंने बनाया था कि बच्चों के लिए कौन सा जो है वो स्टॉक्स अच्छा रहेगा, अगर आगे का भी हम देखें तो वो, वो बनाया था। ये देखिए, best five stocks for child future. एक मैंने बताया था कि पचास रुपये से नीचे में पांच स्टॉक्स, जिसमें मैंने आपको एच एफ सी एल और एच बी एल पावर वगैरह सारा बताया था। और मैंने आपको दस स्टॉक का एक कॉम्बो दिया था जिसके अंदर मैंने आपको I D F C first bank, Subex वगैरह ये सारा कुछ बताया था, क्योंकि ये सारे जो है वो काफ़ी अच्छे स्टॉक्स हैं और इनके अंदर थोड़ा सा अगर आप पेशेंस रखेंगे तो आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न मिलेगा। तो इसमें जो मैंने सबसे पहला जो नाम दिया था वो सुबेक्स का दिया था। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये आपका ten good potential stocks below hundred rupees इस नाम से आपको मिल जाएगा, जो मैंने अभी से एक महीना पहले इसको अपलोड किया था। और जब मैंने अपलोड किया था उस वक्त इसका जो प्राइस था Subex limited का वो उनसठ रुपया चालीस पैसा, यानी फिफ्टी नाइन रुपीज फोर्टी पैसे उस वक्त जो था वो इसका प्राइस था। यानी अगर आप फिफ्टी नाइन रुपीज़ की जगह पे अगर आप सिक्सटी रुपीज़ भी मान लें तो अभी इसका प्राइस अगर आप देखेंगे तो अभी का प्राइस बहत्तर रुपया है, यानी बारह रुपया बढ़ गया है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न सीधा सीधा आपको एक महीने के अंदर मिल गया। तो मैं समझता हूँ बुरा नहीं है, अगर एक महीने में अगर बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो अच्छा ही माना जाएगा। और ये इसके साथ और भी बहुत सारे स्टॉक्स थे, सब धीरे धीरे भागेंगे, ऐसा नहीं है कि उसमें से दो भागेगा और कोई पीछे की ओर भागेगा। पीछे की ओर भागने वाला भैया भी कोई स्टॉक्स नहीं होता है मेरा, मेरा जो भी होगा वो आगे भागेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। और मेरा बहुत ज्यादा अग्रेसिव स्टॉक नहीं होता है और मैं रोज दो दो चार चार स्टॉक पकड़ पकड़ कर जबरदस्ती का मैं लाता नहीं हूँ कि आप लोग आए मेरा वीडियो देखें, लाइक करें, शेयर करें और हमको खूब जो है सो, अ, व्यूअर्स मिले, ये मिले, वो मिले, तो वो मेरा होता नहीं है। तो ये नहीं भाई, अब मैं आगे आपको ये बोलना चाह रहा हूं कि जो सुबेक्स है, Subex limited, Subex limited में आप अभी बने रहिए। ये मत सोचिए कि बीस परसेंट आ गया है तो मैं प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊं। तो करने वाले कर सकते हैं, अपना अपना नेचर है। मगर मैंने हमेशा से यही ओपिनियन बनाया है कि H F C L limited और Subex limited दोनों अदानी और अंबानी की तरह हैं, यानी कि दोनों में से कौन आगे निकलेगा ये पता नहीं चलेगा, दोनों लंबी रेस का घोड़ा है।
और सुबेक्स का जो बिजनेस है वो बहुत अच्छा बिजनेस है। ये आपको थ्री आई इन्फोटेक और आपका H D F C bank और सॉरी एच डी एफ सी और ये क्या बोलते हैं एल एन टी, इनकी तरह इसमें प्रमोटर का होल्डिंग आपको नहीं मिलेगा। एन सी एल टी से निकली हुई, मतलब ये आपको क्या बोलते हैं कैपिटल रिडक्शन से निकली हुई कंपनी है ये। और उसके बाद एक बहुत ही अच्छी कंपनी ये तैयार हुई है आज के डेट में, बहत्तर रुपए पे कंपनी ट्रेड कर रही है। कंपनी आईटी में है और आपको पता है कि अभी आईटी में पहले क्या होता था कि जो भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी होती थी वो अक्सर किसी न किसी क्लाइंट का प्रोजेक्ट उठाती थी और उस प्रोजेक्ट में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट वगैरह करती थी। उनका जो कस्टमाइज जो नीड होता था कस्टमर स्पेसिफिक, उसमें ही डेवलपमेंट करती थी, जावा में और डॉट नेट में और ओपन पीएचपी फलना चिलना ये सब काम करती थी और उसमें पैसा कमाती थी। मगर अब जो कंपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जा रही है, यानी एआई में जा रही है, जो कंपनी मशीन लर्निंग में जा रही है, जो कंपनी आईओटी में जा रही है यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स में जा रही है, जो कंपनी क्लाउड सिक्योरिटी में जा रही है, वो कंपनी का फ्यूचर बहुत अच्छा है, उसका प्रोस्पेक्ट्स बहुत अच्छा है और वही कंपनी कल को बहुत अच्छा पैसा कमाएगी। और जो सुबेक्स है वो इन सब चीजों में जा रही है, बहुत अच्छी बात है। तो अभी ये कंपनी अगर बहत्तर रुपये में भी आपको मिल रही है तो आप ये जान जाइए कि आज से दो साल के बाद आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि अरे यार ये तो मूंगफली के छिलके के दाम में ये कंपनी मिल रही थी। अभी भी इसके अंदर वो पोटेंशियल, बहुत सारे आपको लोग बोलेंगे कि मैंने तो इसको बीस रुपए में बोला था, अब तो ये सत्तर रुपया चलेगा। अरे भैया ये सत्तर से अभी बहुत ऊपर जाना है, अभी भी इसका वही पोटेंशियल है। तो Subex limited में आप लोग जो है इसके अंदर धैर्य रखिए और आप अगर अपने किसी फंड मैनेजर या किसी से अगर आप आ, किसी को फॉलो करते हैं तो आप उनसे भी इसके बारे में बात कीजिए। मुझे ये स्टॉक्स में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल लग रहा है और मुझे लग रहा है कि ये सुबेक्स है और जो एच एफ सी एल जो अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, ये दोनों स्टॉक्स आपको पाँच छः महीना के बाद यानी नेक्स्ट ईयर आप मान के चलिए तीन चार क्वार्टर आप दे दीजिए, आपको इन स्टॉक्स में जो मजा आएगा, जो पोटेंशियल नजर आएगा, वो बहुत कम स्टॉक्स में आपको देखने को मिलेगा और आपको गर्व होगा, प्राउड होगा, खुशी होगी कि ये स्टॉक भी मेरे पास है। तो इसके बारे में आगे कुछ बात करते हैं। ये देखिए सुबेक्स ज्वाइंस, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आप लोग भी इसको देख सकें। ये सब हालांकि पुराना न्यूज़ है, कोई नया न्यूज़ है नहीं ये। तो ये देखिए, ये सुबेक्स के बारे में जो न्यूज़ है, ये कंपनी जो है वो अलायंस पे अलायंस बनाते चली जा रही है Subex limited. ये देखिए, ये इसने एक जो है सो member of O R N alliance support the development and standardization of open radio access network with its expertise. मतलब ये कंपनी जो है वो आर एन में काम कर रही है, फाइव जी में इसको जबरदस्त जो है सो इस कंपनी का भी बेनिफिट होगा।
का ओ आर एन में काफ़ी ज़्यादा इनोवेशन का कंपनी को जो है सो वो मौका मिलेगा। तो ये कंपनी जो है, और ये देखिए लिखा हुआ है according to Dell O R O group by 2025 10% of the total RAN market will be captured by open RAN hardware and software, जो कि Subex काम कर रही है उसके ऊपर। ABI research has predicted that open RAN capex spending will over overtake traditional RAN spending by 2028। यानी अगर आप देखिएगा तो पहले इसमें इसके अंदर यूरोपियन कंपनी का जो बोलबाला था, Subex अब उसी पैटर्न पे जा रही है। ये देखिए आप, leading European telecommunications operators including Deutsche Telekom, Orange, Telefonica and Vodafone have already committed to deploying Open RAN as part of their 5G rollouts। यानी 5G जब रोलआउट्स होगा तब इनका जो रेडियो एक्सेस नेटवर्क जो है वो काफी ज्यादा यूज होगा। तो आप समझ सकते हैं, ज्यादा इस बोलने की जरूरत है नहीं Subex के बारे में। थोड़ा सा Subex के बारे में अगर आपको जानना है कि कंपनी क्या है, क्या करती है, नहीं करती है, तो इसके बारे में आपको मैं एक ब्रीफ बता रहा हूं कि कंपनी क्या-क्या ऑफर करती है। देखिए कंपनी जो ऑफर करती है, ये मैं ऊपर दिखा रहा हूं, ये जो है Subex का, एक सेकेंड, हाँ, ये हाइपरसेंस यानी कि end to end augmented analytics platform. Analytics मतलब आपको पता है डेटा एनालिटिक्स वगैरह होता है कि हम फोरकास्ट वगैरह करते हैं ना, कि हमारा आने वाले 10 साल में प्रेडिक्शन करते हैं कि हमारा रेवेन्यू कितना होगा, सेल्स कितना होगा, ग्रोथ कितना होगा, है ना, वो काम करती है। बिजनेस एश्योरेंस, ठीक है, मतलब कि ये जो है <clears throat> आपके लिए कहाँ गया, हाँ, ये क्या करती है, ये आपके लिए कि आप जो बिजनेस कर रहे हैं उसका क्या इंपैक्ट होगा, कितना इंपैक्ट होगा, इसके बारे में बताएगी। फ्रॉड एंड सिक्योरिटी पे काम करती है, यानी कि आप समझ रहे हैं सिक्योरिटी कितना जरूरी है। और अभी आप लोगों को एक न्यूज आया है ना इसके बारे में कि Subex ने जो है वो इसके साथ स्पायरल सॉल्यूशन के साथ जो है वो अपना एक अभी कोलैबोरेशन किया है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पिछले 3-4 महीने में मिडिल ईस्ट में जो ऑयल एंड गैस कंपनी है उन सब पे 67% साइबर अटैक जो है वो बढ़ गया है। तो इसने उसके साथ मिल करके एक अभी ऑयल एंड ये, ये गैस सेक्टर में इसने जो है वो अपना एक प्रोजेक्ट उठाया है। तो फ्रॉड एंड सिक्योरिटी में भी कंपनी काम कर रही है। और अगर इसको एक प्रोजेक्ट ऑयल एंड गैस का मिल गया तो आप ये जान जाइए कि सऊदी अरब में इसको और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट मिलेंगे, क्योंकि स्पायरल के साथ जिसके साथ इसने अपना कोलेबोरेशन किया है वो कंपनी अफ्रीका में भी इसको अच्छा अपॉर्चुनिटी दे सकती है। उसके बाद नेटवर्क एनालिटिक्स कर रही है, एडवांस एनालिटिक्स कर रही है, आइडेंटिफाई मैनेजमेंट, आईओटी जो मैंने आपको पहले ही बोला, उसके बाद एनोमोली डिटेक्शन, मतलब ये सब कभी मैं डिटेल में बताऊंगा। आप ये जान जाइए कि ये कंपनी जो है काम कर रही है और 25 साल पुरानी कंपनी है ये। 1992 में जो है कंपनी जो थी वो एस्टेब्लिश हुई थी। बाद में इसमें कुछ दिक्कत आ गई थी कंपनी में, और पुरानी बातें भूल जाइए, एक नया रिवाइवल है कंपनी का। तो 25 साल कंपनी को हो गए, 300 से ज़्यादा इंस्टॉलेशन कर सकती है कंपनी। ये देखिए 100 से ज़्यादा जो है सो कंट्री में है कंपनी, और कंपनी के 900 से ज़्यादा एम्प्लॉयज हैं और 35 से ज़्यादा कंपनी को इंडस्ट्रीज में अवार्ड मिल चुका है। देख लिया आपने। और ये जो है कंपनी, ये आप देखिए privacy, predictability, security, risk mitigation, मतलब इन सब चीज़ों में कंपनी काम कर रही है। आइडेंटिटी, डेटा इंटीग्रिटी, तो कंपनी का इतना ज़्यादा जो है वो क्या बोलता हूँ, मतलब डाइवर्सिफाई इसका बिजनेस है कंपनी का, और कंपनी इतना अच्छा जो है सो एसोसिएशन, कोलैबोरेशन वगैरह कर रही है सबके साथ, और कंपनी अभी पैर पसार रही है, यानी अभी इसने जो प्रोजेक्ट उठाए हैं उससे कंपनी को पूरा रेवेन्यू आना स्टार्ट नहीं हुआ है। कंपनी को अब रेवेन्यू आना स्टार्ट होगा, उसके बाद फिर जो कंपनी का जो ग्रोथ है और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट मार्जिन वगैरह वो जब इंक्रीज होगा तो कंपनी एक जो है वो बोलते हैं ना कि लंबे रेस का घोड़ा, तो कंपनी लंबे रेस का घोड़ा साबित होने जा रही है। तो देखिए आमतौर पर मैं तो जो भी स्टॉक्स आप लोग को बता रहा हूं, आप देख रहे हैं कि अब स्टॉक्स ऊपर ही भाग रहे हैं। जैसे अभी फिलहाल मैंने जो टेक्समो पाइप या स्कैन स्टील्स या गोकुल एग्रो वगैरह बताया था, गोकुल एग्रो उनतीस तीस रुपया से बढ़ करके इकतालीस बयालीस पे रुका हुआ है, सैंतालीस तक गया था, पीछे आया था, मगर आप उसमें बने रहें, ये सारे स्टॉक्स भागेंगे। ऐसा तो है नहीं कि मैं स्टॉक्स का नाम लूंगा और स्टॉक्स भागना शुरू कर देंगे, ऐसा तो कोई नहीं कर सकता। लेकिन मैं अच्छी अच्छी कंपनी ढूंढ के ला रहा हूं आप लोगों के सामने, थोड़ा स्लो ला रहा हूं। और देखिए रोज रोज चार कंपनी अगर मैं लेकर के आऊंगा तो आप रोज रोज तो चार कंपनी में इन्वेस्ट भी नहीं कर पाएंगे। और, और जो रोज रोज चार कंपनी में इन्वेस्ट करता है वो बंदा पचास क्वांटिटी, सौ क्वांटिटी, डेढ़ सौ क्वांटिटी, दो सौ क्वांटिटी, तो यार अगर शेयर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ भी जाएगा तो सौ दो सौ क्वांटिटी में क्या कमा लोगे, कुछ नहीं कमाओगे। तो कम स्टॉक रखिए मगर अच्छे अच्छे क्वांटिटी में रखिए, हैवी क्वांटिटी में रखिए, तो आपको डिविडेंड लेने का भी मजा आएगा और एक बार जब आप बेचेंगे तो आपको प्रॉफिट बुक करने का भी मजा आएगा। इसलिए मैं कम स्टॉक लेकर के आता हूं, लेकिन हाँ वो स्टॉक आपके लिए मैं अच्छे स्टॉक लेके आता हूं। और आपके बहुत सारे मेरे पास ईमेल्स आते हैं और उन ईमेल्स को देख करके जो है वो आ, मुझे खुशी होती है कि आप लोग मेरे ऊपर इतना विश्वास करते हैं। तो आप लोग मेरे ऊपर विश्वास बनाए रखें, मैं आप लोगों के सामने कभी भी गलत स्टॉक लेकर के नहीं आऊंगा, सिर्फ इस कारण से कि मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाऊं और मुझे वीडियो का पैसा मिले है। मुझे मुझे जरूरत नहीं है कि मुझे वीडियो से पैसा मिले। अगर आप मेरे बताए गए स्टॉक से अगर दो पैसा कमाते हैं तो वो मेरे लिए ज्यादा खुशी की बात होगी। तो ये मैंने नॉलेज पर्पस के लिए वीडियो बनाया था, बाकी आप देख लीजिएगा Subex में क्या करना है नहीं करना है। और जैसा आप सभी को पता है कि मेरे चैनल का ईमेल आईडी है S T K dot learning at Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पे आप मुझे कम्युनिकेट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपके सवालों का जवाब दूं। इसी के साथ मैं आज्ञा लेता हूं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।